तो चलिए Poshan Tracker ऐप की तीन नई अपडेट के साथ आप लोगों का स्वागत है इस वीडियो में। आज के इस वीडियो में हम आपको बताएंगे Poshan Tracker ऐप की एक नई अपडेट जो आई है 18.5.1। ये बहुत ही लेटेस्ट अपडेट है। इसमें आप लोगों का जो तीन महत्वपूर्ण अपडेट है उसके बारे में आपको बतलाएंगे, समझाएंगे कि क्या है ये अपडेट, इसके लिए आपको करना क्या है। सबसे पहले हम यहाँ से इसको बैक कर लेते हैं। बैक करने के बाद आपको प्ले स्टोर में आ जाना है। प्ले स्टोर में आने के बाद यहाँ पे सर्च करना है Poshan Tracker. Poshan Tracker लिख के सर्च करेंगे तो यहाँ पे अपडेट का ऑप्शन आ जाएगा। आप लोग सिंपली यहाँ से इसको अपडेट कर लीजिएगा। चलिए हम इसको अपडेट कर लेते हैं। जब तक ये अपडेट हो रहा है आप लोग इस वीडियो को लाइक कर दीजिए, जितना हो सके शेयर कर दीजिएगा ताकि और भी लोगों को जानकारी मिल सके। और हाँ, यदि आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो नीचे रेड कलर के सब्सक्राइब बटन को दबाकर चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिएगा और ऑल का बटन सेलेक्ट कर लीजिएगा ताकि आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक मिलता रहे। तो, तो ये जो अपडेट है बहुत ही कम एमबी का है, 2.71 एमबी है। बहुत ही जल्द आपका यहाँ पे जो अपडेट है वो कंप्लीट हो जाएगा। तो हमारा जो अपडेट है वो सक्सेसफुली कंप्लीट हो चुका है। यहाँ पे क्लिक करेंगे और आपको दिखा दें कि यहाँ पे जो लेटेस्ट अपडेट है वो 28 अप्रैल को ही आया हुआ है। ठीक है, 28 अप्रैल 2023। और जैसे कि यहाँ पे इस अपडेट के बारे में जानने के लिए आपको एरो पर क्लिक कर लेना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पे आप देख पाएंगे कि ये लेटेस्ट वर्जन आपका 18.5.1 यहाँ पे आ चुका है। ठीक है, ऊपर आएंगे। ऊपर आने के बाद यहाँ पे जो पहला अपडेट है उसके बारे में समझते हैं। Date of birth update in case of children during self Aadhaar verification process in profile. जैसा कि आप लोग 18.5 को अपडेट किए होंगे तो जो बच्चे का सेल्फ आधार वेरिफिकेशन करने का जो ऑप्शन ऐड किया गया है, तो अगर आप लोग एक बार बच्चे का सेल्फ आधार वेरिफिकेशन कर देते हैं, यानी कि बच्चे के माता-पिता का आधार हटा के बच्चे का आधार वेरिफिकेशन कर देते हैं। यहाँ पे जो दूसरा अपडेट है, mobile verification to be disabled for beneficiary when profile updation in progress, यानी कि आपका मोबाइल वेरिफिकेशन भी डिसेबल हो जाएगा जब, अ, प्रोफाइल अपडेट, अ, प्रोसेस में रहेगा। तो इस प्रकार से ये दूसरी अपडेट है। और तीसरा अपडेट है profile disabled while beneficiary creation is in progress. और तीसरा अपडेट कह रहा है कि आप लोग जो नए लाभार्थी को क्रिएट करेंगे, यानी कि नया रजिस्ट्रेशन करेंगे, तो जो प्रोफाइल अपडेट है वो भी आपका डिसेबल्ड हो जाएगा। तो चलिए तीनों अपडेट के बारे में अच्छी तरीके से आपको Poshan Tracker ऐप पे समझाएंगे ताकि आप लोग अच्छे से समझ पाएँ और आप लोग आसानी से Poshan Tracker ऐप पे काम कर पाएँ। ठीक है, तो हमने यहाँ पे इसको अपडेट कर लिया है। अब चलिए इसको ओपन कर लेते हैं। आप लोगों को वीडियो पूरा ज़रूर देख लेना है। ठीक है, जैसा कि हम यहाँ पे इसको ओपन कर रहे हैं, जो पहला अपडेट है उसके बारे में चलिए हम आपको जानकारी देते हैं। बाद यहाँ पे हम किसी एक बच्चे की कैटेगरी को ओपन कर लेते हैं, जैसे कि 3 से 6 वर्ष के बच्चों की ही कैटेगरी को ओपन करते हैं। ठीक है, इस प्रकार से बच्चों की कैटेगरी को ओपन करने के बाद मान लीजिए किसी एक बच्चे के नाम के ऊपर क्लिक कर देते हैं।
तो यहाँ पे बच्चे के माता के नाम से जो है कि आधार वेरीफाइड किया हुआ है और आप लोगों को 18.5 में देखने को मिला था कि एक ऑप्शन को ऐड किया गया था जिसमें कि बच्चे के आधार कार्ड डालने का ऑप्शन आ गया है। यहाँ पे अपडेट नाउ पे क्लिक करेंगे, यहाँ पे क्लिक करेंगे तो यहाँ से आप लोग बच्चे के नाम से जो आधार वेरिफिकेशन है वो यहाँ पे आप लोग आधार वेरिफिकेशन आप लोग आसानी से कर सकते हैं। अगर आपने बच्चे का आधार वेरिफिकेशन कर लिया उसके बाद आपको क्या देखने को मिलेगा, चलिए मैं आपको यहाँ पे दिखाता हूँ। जैसे कि हमने एक बच्चे का आधार वेरिफिकेशन किया हुआ है, ठीक है। इसके लिए हम यहाँ पे नीचे आते हैं। नीचे आने के बाद देख सकते हैं कि आरुषि कुमारी, हमने इस बच्चे के आधार से आधार वेरिफिकेशन कंप्लीट कर लिया है। तो यहाँ पे माता का आधार नंबर नहीं दिखा रहा है, बच्चे का आधार यहाँ पे शो कर रहा है और बच्चे के ही आधार से जो आधार वेरिफिकेशन है वो कंप्लीट हो चुका है। अब आप लोग देखेंगे कि यहाँ पे जो दूसरा अपडेट में आप लोग को देखेंगे कि जो मोबाइल नंबर वेरिफिकेशन करने का जो ऑप्शन है वो यहाँ से हट जा रहा है, हाइड हो जा रहा है। तो आप लोग बच्चे के नाम से आधार वेरिफिकेशन कर लेते हैं तो जो मोबाइल नंबर है वो भी यहाँ से देखने को नहीं मिलेगा, मोबाइल नंबर अपडेट करने का ऑप्शन नहीं मिलेगा। उसके बाद यहाँ पे इसको बैक करते हैं। बैक करने के बाद हम यहाँ पे जैसे कि थ्री डॉट पे क्लिक करते हैं तो आप लोगों को दो चीज़ देखने को मिलेगी। यहाँ पे पहला कि प्रोफाइल अपडेट यहाँ पे आपका हाइड हो जाएगा अगर बच्चे के नाम से आधार वेरिफिकेशन कर लेते हैं तो यहाँ पे जो प्रोफाइल अपडेट है आप लोग यहाँ पे जाके कुछ भी चेंज वगैरह नहीं कर पाएंगे। दूसरी चीज़ कि यहाँ पे आप लोग देख पाएंगे कि यहाँ पे जो ग्रोथ मॉनिटरिंग का भी ऑप्शन है इसको भी यहाँ पे हाइड कर दिया जा रहा है। पता नहीं ऐसा क्यों, क्योंकि यहाँ पे देख सकते हैं कि अगर ग्रोथ मॉनिटरिंग इस प्रकार से हाइड हो जाएगा आधार वेरिफिकेशन करने के बाद तो फिर बच्चे का ग्रोथ मॉनिटरिंग कैसे होगा, ये एक बड़ी समस्या है, ठीक है। तो इस प्रकार से आप लोगों को जो प्रॉब्लम है उसके बारे में भी बताते चल रहे हैं, ठीक है। तो यहाँ पे आधार वेरिफिकेशन करने के बाद ये ऑप्शन आप लोगों को देखने को मिलेगा और जिसका आधार वेरिफिकेशन नहीं रहेगा वो आपका यहाँ पे इस प्रकार से शो करेगा। देख सकते हैं प्रोफाइल अपडेट करे, ग्रोथ मॉनिटरिंग सब कुछ शो कर रहा है। वहीं अगर बच्चे के नाम से हम लोग आधार वेरिफिकेशन कर देते हैं तो यहाँ पे देख सकते हैं कि जो प्रोफाइल अपडेट है वो छिप जा रहा है और ग्रोथ मॉनिटरिंग भी यहाँ पे छिप जा रहा है, ठीक है। तो यहाँ से फिर से हम बैक होते हैं। बैक होने के बाद आपको जो हमने बताया कि अगर बच्चे के नाम से आधार वेरिफिकेशन करते हैं तो मोबाइल नंबर अपडेट करने का भी ऑप्शन हाइड हो जा रहा है। तो आप लोग जितने भी बच्चे का मोबाइल नंबर पेंडिंग है अगर वेरिफिकेशन नहीं किए हैं तो सबसे पहले आप लोग मोबाइल नंबर ज़रूर वेरिफिकेशन कर ले। उसके बाद ही जो बच्चे का आधार कार्ड अगर बन जाता है तो उसके बाद उस बच्चे के आधार से आप लोग आधार वेरिफिकेशन कर सकते हैं। तीसरी जो इम्पोर्टेंट है, जैसे कि अगर आप लोग किसी का न्यू रजिस्ट्रेशन करते हैं,
अगर किसी भी बेनिफिशरी का न्यू रजिस्ट्रेशन करते हैं तो यहाँ पे क्लिक करने के बाद इस प्रकार से जो आप लोगों का पेज है खुल के आता है, आप लोग देखे होंगे और आप लोग रजिस्ट्रेशन भी करते होंगे। तो यहाँ पे रजिस्ट्रेशन करने के बाद जैसे ही सबमिट करेंगे तो जो प्रोसेस आप लोगों को देखने को मिलता है, प्रोसेस अगर लिख के आता है तो जो प्रोफाइल अपडेट है आप लोगों का, जैसा कि अभी हमने आपको पीछे दिखाया कि जो प्रोफाइल अपडेट का ऑप्शन है वो आप लोगों का डिसेबल्ड हो जाएगा, यानी वो ऑप्शन खुल के नहीं आएगा।
तो इस प्रकार से कुछ आप लोगों के लिए ये अपडेट आए हैं और इसके बारे में और भी कोई जानकारी मिलती है तो हम आपको आगे के वीडियो में बताएंगे कि क्या-क्या और अपडेट में आप लोगों को किस प्रकार से काम करना है, ठीक है। तो उम्मीद है कि आप लोगों को आज की ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करके शेयर कर दें और इस अपडेट से रिगार्डिंग कोई भी क्वेश्चन हो तो नीचे कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। मिलते हैं फिर किसी नए टॉपिक नई जानकारी के साथ। तब तक के लिए आप सभी आंगनबाड़ी बहनों का इस वीडियो में बने रहने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद।